माध्य प्रदेश के ओध्यों की नगरी इंदोर अप अप्राधिक नगरी बनती जा रही है। दरसल यहां आए दिन लूट डकेती और हत्या जिसी वारदाते सामने आ रही है। उसी क्रम में सुरक्षा गाड की धारधार हत्यारों से गला रहत कर हुई हत्या का मामला भी है। ऐसे में सवाल पुलिस और प्रसासन की वेवस्ताओं पर उठ रहे हैं। जी यहां शुक्रवार रात को भी यहां एक सुरक्षा गार्ड की हत्या की वारदात सामने आई है जिसका पता आग सुबह चल पाया गटना इंदोर की तिलक नगर ठाना शेतर की है जहां मूलतह उत्तर प्रदेश के रने वाले रामजी शुक्ला नामक युवक की धारदार हत्यारों से गला काट कर हत्या कर दी गई मृतिक राम जी शुकला का हालिया निवास अंदोर के मुसा खेडी शेत्र में और वर रिंग रोड स्थीद अलूमिनस कमपनी में सुरक्षा गाड के तौर पर नौकरी कर रहा था राम जी शुकला को अलूमिनस कमपनी ने रात में कमपनी के ही दफ्तर में सोने की इजाज़त दे रखी थी बता दे कि अलूमिनस कमपनी के दफ्तर में CCTV कैमरे नहीं लगे हैं ऐसे में पुलिस के लिए हत्या की गुत्ति सुलजाना एक बड़ी चुनोती है वहीं समवत हत्या की इस वारदात में अवेद संबंदों का एंगल भी सामने आ रहा है हाला कि आधारिक तोर पर पुलिस ने इस मामले में अभी कुछ नहीं बताया है फिलाल पुलिस के तफ्तिश जारी है इंदोर सी ब्यूरो राकेट सचर के साथ सतीश शर्मा की रिपोर्ट कमरे में इनकी डेट बॉड़ी मिली है और धारदार हत्यार से इसका गला इनका काटा गया है और इसमें पुलिस अपना तप्तिश कर रही है इसमें हत्या का इसमें जो अभी समझ में आ रहा है जो अभी प्रथम दिश्टा देखने में कि दो लोग थे एक ने चपल पहन रही थी और एक जो है बेर फूट था तो उन दो के निसान है बस अभी तो इतना ही क्लू है बाकी हम लोग आसपास के CCTV फुटेज और इसका पास सेश्टी चक्रवा रहे हैं उसमें कुछ ना कुछ निकल करके सामने आएगा मृतक का नाम राम जी सुपला अंदर पर CCTV फुटेज मिला ओफिस के नहीं अभी इसमें यहां पर तो अभी नहीं दिखा है और चुकि एक आदमी भागा यह बाहर की तरफ और एक फुटादी दिख रहे हैं तो दिखते हैं इसमें कि आँगे कही CCTV होगे तो वहां पर समझन सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे बेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूले